बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं सैयद ज़मीर हसन ज़मीर कैटल फार्म की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। तो आज एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं ताकि आपके साथ जो मालूमात है वो शेयर की जा सके। तो डेयरी FARMING अगर आपने शुरू करनी है तो आपने तीन सेट्स में जानवर जो हैं वो तैयार करने हैं ताकि आपको कोई मुश्किल ना हो। जिसमें यह है कि अगर आपने पंद्रह जानवरों से स्टार्ट करना है, सबसे पहले आप पांच जानवर आपने जो है वो मिल्किंग वाले लेने हैं। अच्छे नस्ली जो चुनाव है वो जानवरों का करना चाहिए, जिसमें फ्रीज़न क्रॉस या जर्सी क्रॉस जानवर लेके आप अपनी FARMING का आगाज़ कर सकते हैं। तो जब तीन चार महीने गुजर जाएं तो पांच जानवर फिर मिल्किंग वाले डालें, उसके बाद तीन चार महीने के बाद फिर पांच जानवर मिल्किंग वाले डालें, जिसके आपकी FARMING बहुत आसान हो जाएगी। इसमें यह होता है कि आपके जानवर सारा साल दूध भी देंगे तो नेक्स्ट जब वो प्रेग्नेंट होंगे तो वो दोबारा उनका दूध भी चलता रहेगा। तो अगर आप इकट्ठे जानवर डालते हैं तो उसका नुकसान ये होता है कि यकदम जब जानवर ड्राई होते हैं ना तो वो काफ़ी देर के लिए आप परेशान हो जाएंगे कि आपके जो फार्म का ख़र्चा है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आप परेशान होंगे। तो इसलिए ये एक तरीक़ाकार होता है कि चेन सिस्टम चले, जब भी कोई जानवर वगैरह होते हैं वो इकट्ठे सोते हैं तो फिर जब वो इकट्ठे ड्राई हो जाते हैं तो आपने जो काम करना है वो ये करना है कि आपने पाँच पाँच करके जानवर पंद्रह जानवरों की आपने तादाद से FARMING का आगाज़ कर देना है। और आपने ऐसा चारा सारा साल जानवरों के लिए वो सेव करना है, कम अज़ कम छः महीने का साइलेज या tmr बनाकर तूड़ी वगैरह स्टॉक करनी है, मौसमी अजनास स्टॉक करनी है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। जब ये सीज़न ख़त्म होता है तो उन चीज़ों का रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस होने का ख़तरा होता है। तो यही चेन आपकी चलती रहेगी तो साथ नए बच्चे आते जाएंगे, हिफाज़त आती रहेंगी, तो आपके फार्म में खुशहाली भी आएगी। आपने अच्छा tmr, अच्छा वंडा सेलेक्ट करना है ताकि आपके जानवरों का ख़र्चा भी कम हो और जानवर के दूध की प्रोडक्शन भी अच्छी हो। और आगे अच्छे सीमन का जब आप चुनाव करेंगे तो अच्छे सीमन से जानवर प्रेग्नेंट करवा के नई नस्ल आप अच्छी लाएँ, क्योंकि अगर आप बीस पच्चीस किलो से कम या कम से कम सतारह अठारह किलो कम जानवर लेंगे तो फार्म का ख़र्चा ज़्यादा होता है। इसीलिए इस सेशन में हम आपको यही कहते हैं कि आपके दूध की पीक नहीं टूटनी चाहिए, जिससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। दूध की पीक ना टूटे तो आप आ, हम भी tmr आपको उसका नुस्खा भी दे देंगे, उसका फार्मूला भी दे देंगे, या आप हमारे पास से ख़रीदना चाहते हैं तो हमारे फार्म पे, ज़मीर कैटल फार्म पे सारा साल जानवरों का tmr अवेलेबल होता है। छोटी बकरियों का tmr हमारे पास मौजूद होता है, बकरों का काफ स्टार्टर हमारे पास tmr होता है। तो वो हम यहाँ पहले भी सप्लाई दे रहे थे डॉक्टर शौकत और मैं, इसके अलावा हमारा वनडे का रिज़ल्ट भी लोगों ने चेक किया तो हम अच्छे अजनास डालकर वंडा आपको देंगे सारा साल। तो इसी तरह हमारे साथ आप राब्ते में रहें। आपको कोई भी डेयरी FARMING में या कट्टी FARMING या बच्ची FARMING या कोई भी दूसरी FARMING अगर कोई प्रॉब्लम पेश आती है, अगर कोई फार्मूला आपने पूछा है तो हम आपको खुले दिल से शेयर करके देंगे, क्योंकि आपकी FARMING सच्चाई पे मबनी हो। ये ना हो कि आप वीडियो देखकर FARMING शुरू करें। जो यूट्यूबर्स होते हैं बड़े बड़े ख्वाब दिखलाते हैं, बाद में जो फार्मर होता है वो उसको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ कि आप सादा फार्म की सूरत में बड़े जानवरों का इंतखाब करें, अच्छा करें और क्रॉस ब्रीड लें, ताकि गर्मियों में जब जानवर आपके साथ पास आम बंदे के पास संभाले नहीं जाते तो आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस होने का ख़तरा होता है। अगली वीडियो में इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़। pakistan ज़िंदाबाद।